आप पार्ट तरी है जिसमें आप वीडियो तीसरा वीडियो है जिसमें पहले दूसरे वीडियो में आप चार और फांस हजिस शरीक के अखिलासा और इसके बारे में अखरावत में आप जो भी मुझे मालुम है आपके सामने अदाज कर रहा हलो, सलाले कुम जी साइब जर मशरा कर लियाँ है जर्मुश्किल है साइब तो अभी ये शित्वी हदीस है जो आपके सामने पेस्ट कर रहा हो हजुरत मालिक बिन मालिक बिन सासतन मालिक बिन सासत लुवाहें भी miejsc बिन कम के बिन दी लुवी आ करिम पिरिजिए के भी है जिस जमाद पर भी गुजर हुआ, उन्होंने मुझे हिजामत से इलाज कराने को कहा। तो यहां पर देखिए, कितनी बड़ी बात है, कि नभी कर्म से रिशात फर्माया, कि मेरा अच कि रात मेरा फरिस्तो की जिस जमाद पर भी गुधर गुधर गुगा उनों मुझे इज़्ामय Это कि इज़ाम करवाने करें फरिस्तों ने तो को किस ने कहा सुनने अलिवाज है कुन कहा अल्ल्ए टाला कहा कुने कहा अप्रिश्यक अधिया। को कहा कि आप अपनी मत को हिजामत से इलाज का हकुम फरमाईए ये है अजल ये है आप शेटवी हंदिस अपसाती हंदिस देखें अजल इबि अब्बास अजल देखेंगे नभी पाक से इसाद फरमाईए और इजामत से इलाज करने वाला क्या ही अच्छा आदमी है क्या ही अच्छा आदमी है कि फासिद खुन निकाल देता है और पुष्ट को हलका कर लेता है और नजर को तेस करता है और इबन अब्बास लिजनल्लाव टारान को फर्माते हैं कि मेराज की रात नभी एकर्म अबुजर फरिश्तों की जिस जमात पर भी हुआ उन्होंने आप शल्लाव सल्म से कहा कि आप हिजामत को लाजिम पकड़ें इसमें आप ये इसमें आप ये इशाद फर्माएं कि हिजामत से इलाज करने वाला क्या ही अच्छा आदमी है कि फासिद खुन निकाल देता है रहा है पर फासिद खुन क्या होता है इंसान के अंधर जो फासिद कुन है व सपरा, साउदा, बल्ःम फंख फासिद हो जयता है वो निकल जाता है और पुष्ट को हल करता है पुष्ट अइसी चीज़ है पी छिट कि उना पीट की बेच्दरती तॉर पर जो भी अंदर गलीज मवाद है या कोई हमारे जिसंग को Tत्रीफ पहुचाने वारी जिज है वो चीज को पुद्रती तॉर पर हमारा जिसंग हमारी जो मिल्नटी पावर है वो क्या करती है? वो जिल्द को भेज़ जिल्द है वो सारे टॉक्सिन्स आजाते हैं देखे आप जब मसाज करते हैं जब पीट को मसाज करते हैं तो कितना रिलीफ माईशच होते हैं और एक बात ये भी है कि आप ए रेड की हटी है और उसके अंदर 32 पेर्स आप नर्स हैं तो ये जो नर्स हैं वो डिपेंट करता ना तो नर्स अगर आपके रिलाक्स होगे तो आपको आरा हो नर्स पेन, नर्स पेन, नर्स पेन, नर्स पेन जो बगते हैं, नर्वस पेन टैड होगे, आप काम करकर के आप ठग गए उस वखत आप लेटते हैं पीड को ऐसासा करते हो, तो फीट कुछ करते हैं, इससे क्या हता, आप क्या हैं आप क्या अए क्या ऐselाड़ फर्मात हैं, कि हिजामत से इलाज करने वाला क्या ही अच्छा आड्मी है, पासित Hate देटा ह19 saw aandla like-अ- आप देखिये, जब हिजामा करवाते हैं, पेशेंट का कहना है, ये मेरा निबल के पेशेंट का कहना है, कि पेशेंट ये कहता है, कि मैं जब हिजामा करवाया, तो मेरे को ऐसा दिखा करें, खुला-खुला दिखने लग रहा है, और बग्दम फिरिश, ऐसा करके मुला आप इसे कई patients हैं जिनको बाज वकत इतना हैराट के patients को या कोई और spondylosis patients को ये पूरा pain होता है यहां से होता है पहरे तो वो मुझसे कहता है कि क्या आप guarantee देंगे इलाज सबकार फर्माइस है आप करो यखीन से करो इंशालला आपको शिफा होगा शिफा की यह से करिया आप यखीन देंगे आप guarantee देंगे आप 100% देंगे आप इससे पेकारवादे आप इलाज करो इंशालला फाइदा हो अल्ला आप इंशालला खुद फर्माटा कि कि आगर दिमारी के हिसाब से आप दाव दियो ढाज दियो दिमारी के हिसाब से इलाज करिये उसके बात शिफा मुझे पर और मिश्पोरा इंशालला आप यकिन रखे के ऐल्ला ताई आप आप गुमान में पड़े हैं, आप किया गुमान होता की, नई की, होता की, नई की, अगर 40% नई की वरे तो अलम्दुल्ला हो जाता है, अगर आप 60% नई की वरे तो आप नहीं हो आप अप अपिस सोच को पहले मजबूत करिए मजबूत करिए कि meant High हदीस चलिए पर सामने रखिए, अल्ला ताला तुमारे सोंच के साथ साथ सोंच के साथ साथ समझे आप इसको आप जहिन में रखिए तिसी हदीस है आम अधिसनी मदद नौमी हदीस यह है कि हज़त अभू हुरेरा रजिल लाव ताला हुं नभी एकर्म से रिवायत करते हैं कि तुम जिन चीजों से लाज करते हो उन मेंसे किसी में खैर और बेहतरी है तो वो हिजामा लगवाना है इतनी बार यहां पर ताकित किया गया है कि जिन चीजों से लाज करते हो उन मेंसे किसी में खैर और बेहतरी है तो वह हिजामा लगवाना है अबु हुरेरा रजय ज़्व तार्म थे उन्च रषाथ फरमाते हैं प्रिवाद करते हैं कि तुम जिन चीजों से इलाज करते हैं वो उन में से किसी में खैर और बेस्टरी है तो वह हिजामा लगवाना है और क्या हONा हो और इससे बहुतर सुबूत और क्या हो सकता है आपके लिए चलिए और बिस्मिल्ला रह्मान रहने हज़त दस्वी हदिस साथ के सामने पेश कर रहा हूँ हज़त अबू कबशा अनमारी फरमाते हैं सरे मुबार कपर और दोनों कंधों के दर्मान सर मुबार क्पर हिज़ते और फरमाते जिस सेघ्षध नहीं हज़ते हैं रही अपना कोन निकल वादिया दिखी हैं अपना गौस सूनिया आ पना कोन निकल वादिया तो अब उस उसे कोई खदशा नहीं उस बात से कि वो किसी बीमारी का कोई इलाज ना कराये क्या बात है सुभान अग्लाइब कितनी जबरदस बात है यहां पर यहां पर पिरिवेंट्टी मेडिस्न देखिए आप पिरिवेंट्टी कैसा कर रहे हां यहां पर हुजरे करम सल्दाल सल्में शायत फर्माया सरे मुबारक पर और दोनों कंदों के तर्मियान हिजामा लगवाया करते थे सरकार अब फर्माती कुन करे सरकार खुद करे आप और हम नहीं सरकार खुद करे करके फर्मा रहे हैं कि हुजरे कम भी भी जो चीज आप नहीं करते थैं, आप दूसरों को तरह का आपको वाखयर मालू हैं, आपको निखा बहुत पसंथ था नाने के पास बुरी इच जा करी जारा आप दिर फिर नसीयत करिये, तो हमा इसको घरना हो पर बोले कि अवे जी नूर दो मैठा काम करो। ज़र दुछे सचले साभवा जब उनुर जब गरे, सखरे अटे जयसे बैटि अजुछे इसे ही और काम जुटे। ज़र झूदे टो जो जबिले ही जुटेटको तो से मिठा ज्यारा काने लो जी दो आप मिठा नहीं खाते हैं, नहीं खाते हैं, तो इसके अंदर अबू कबशा अन्वारी फर्माते हैं के सरे मुबारक पर आओ दोनों कंधों के दर्मियान हिजामा लगवाया करते थे और फर्माते जिस चछ्छ ने हिजामा के ज़रे अपना कुन निकलवा दिया तो अब उसे कोई ख़दशा नहीं इस बात के को किसी बिमारी का कोई इलाज ना कराई कोई अगर बीमारी का इलाज आप कराई ना को कराऊ आप इजामा ज़रे अगर आप सर पर हिजामा लगवाद़ आदो कांधों ना यह मेन चीजे सुनत है इह लगवाना चले लीग है अगर आप बीमारी से बचना चा रहे हो और सहत मंद होना है आपको तो आप पिर जामा करवागे इस हदिस पे बहुत कुछ मैं बोल सकता हूं लेकिन बाद में फिर मैं आपको जिकर करूँगा कि सर पे लगवाने से और कंधा पे लगवाने से क्या क्या आपको पाइदे हैं इसाला फिर मैं उसको डिसक्स का हूं अब दसनी हदीस खते हुए इसाला इन्छ वीडियो में आपको तेरी हदीस से आपका आपसे को समात करूए अश्याम आपको